Welcome to foundation classes class eighth के मैथ में। तो टॉपिक है हमारा MENSURATION क्वेश्चन नंबर थ्री। तो आज के क्वेश्चन में क्या पूछा गया है कि एक हमारे पास एक गार्डन दे रखा है जिसकी शेप कुछ इस तरह की है। तो इस गार्डन को अगर आप ध्यान से देखोगे तो बीच वाला पोर्शन हमें एक रेक्टेंगुलर दिख रहा और साइडों में दो सेमी सर्कल्स अटैच्ड है। तो यहाँ इस पूरे क्वेश्चन में पूछ रखा है कि हमें इसका पैरीमीटर भी निकालना है और एरिया भी। तो जैसे क्वेश्चन में दे रखा है कि ये जो हमारे पास रेक्टेंगुलर हमारे पास गार्डन है, इसकी लंबाई हमारे पास नहीं है जो कि हमें निकालनी है, और गिवन दे रखा है कि इसकी टोटल लेंथ जो है ना वो ट्वेंटी मीटर है, और ये जो साइडों में सेमी सर्कल लगे हुए हैं इसका डायमीटर सेवन है। तो आप भलीभांति जानते हैं कि अगर डायमीटर सेवन हो तो रेडियस इसकी सेवन बाई टू होगी। सिमिलरली दूसरी साइड भी सेवन बाई टू होगी। तो seven by two plus seven by two करेंगे तो कितना आंसर आएगा, सेवन। तो बीच वाली टोटल लंबाई कितनी थी, ट्वेंटी, ट्वेंटी में से सेवन माइनस हुआ तो हमारे इस रेक्टेंगुलर की जो गार्डन है हमारा, इसकी जो लेंथ आएगी वो ट्वेंटी माइनस सेवन थर्टीन होगी। तो लेट्स स्टार्ट। डायमेंशंस क्या दे रखी हैं, length of the rectangular garden thirteen है, ब्रेड्थ इसकी सेवन है। इसी तरह डायमेंशन ऑफ द सर्कुलर की है, डायमीटर सेवन है, रेडियस सेवन बाई टू है। तो क्वेश्चन का पहला पार्ट निकालने के लिए हमने perimeter of the garden, perimeter कैसा है, साइडों में सेमी सर्कल्स हैं, सेमी सर्कल का, सेमी सर्कल का जो पैरीमीटर है पाई आर, दूसरे सेमी सर्कल का पाई आर और बीच में एक एल और यहाँ से भी दूसरी एल, तो ये बन गया टू एल। तो pi R pi R two pi R हो गया प्लस टू एल, यहाँ पे देखो टू कॉमन आ गया, पाई आर प्लस एल हो गया। अब इनकी वैल्यूज पुट की, वैल्यू पुट करते हैं यहाँ पे हमें पैरीमीटर हमारे पास आ गया forty eight metre. Next part area of the garden, वही सेमी सर्कल का एरिया होता है pi r square by two, दूसरे सेमी सर्कल का pi r square by two और बीच में था रेक्टेंगल, रेक्टेंगल का लेंथ इंटू ब्रेड्थ। और pi r square by two, pi r square by two बन गया pi r square plus length into breadth. अब इनकी वैल्यू पुट की है, वैल्यू पुट करते ही हमारे पास सॉल्व करते हुए आंसर आ जाएगा one two nine point five square metre. तो बच्चों मुझे लग रहा है कि अब आपको समझ आ गया होगा, फिर भी अगर आपकी कोई क्वेरीज होंगी तो मुझे कमेंट बॉक्स में लिखें, मैं आपका रिप्लाई ज़रूर करूंगा। मेरे इस वीडियो को लाइक एंड शेयर करें। अगर आप नए व्यूअर हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.